समझते हैं क्या होता है commensalism, इसको हिंदी में बोलते हैं सहभोजिता। ओके, स्टार्ट करते हैं। So commensalism is a type of symbiotic relationship, ठीक है ना, यानी कि सहजीवी संबंध। सहजीवी बोले तो जहां पर दो जो जीव होते हैं, ठीक है ना, इंडिविजुअल होते हैं दो अलग-अलग स्पीसीज के, अगर वो एक साथ जीवन बिताते हैं, ठीक है ना, एक दूसरे की मदद करते हैं, या फिर हो सकता है एक की सहायता कर रहे हैं दूसरे को नुकसान हो रहा हो, तो इस तरीके का जो रिलेशनशिप होता है उसको बोलते हैं symbiotic relationship. So commensalism is a type of symbiotic relationship between two organism, ठीक है ना, दो जीवों के बीच में एक सहजीवी संबंध होता है, where one organism benefit and the other organism is neither helped nor harmed, ठीक है ना। यहाँ पर यही आपको याद रखना है, यहाँ पर दो जीव होंगे, ठीक है ना, तो होगा क्या कि इसमें एक को तो फायदा हो रहा होगा लेकिन दूसरे को ना ही फायदा हो रहा होगा और ना ही नुकसान हो रहा होगा, ठीक है ना। तो इस तरीके का जो रिलेशनशिप होता है उसी को बोलते हैं commensalism. एक चीज और बता दें कि commensalism can occur between two different species, यानी अलग-अलग जो स्पीसीज होती है उनके बीच हो सकता है, और between different individual of the same species, ठीक है ना। इसको तो बाद में समझाते हैं। आप कहते हैं कि एक ही स्पीसीज के दो इंडिविजुअल के बीच में commensalism कैसे हो सकता है, समझते हैं। ये एक चिड़िया है, ठीक है ना, मदर है, और ये दो हैं इसके बच्चे, ठीक है। तो ये क्या करेगी, फूड लेकर आएगी तो दोनों को खिलाएगी, लेकिन होगा क्या कि जो इसमें पावरफुल होगा उसको थोड़ा ज़्यादा मिल जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि वो ज़्यादा एक्टिव होगा, जैसे ही चिड़िया लेके आएगी वो सीधे खाने लगेगा। तो क्या होगा, फायदा तो दोनों को मिल रहा है, इसको कोई नुकसान नहीं हो रहा। अगर एक कीट ये ज़्यादा खा ले रहा है तो इसको कोई नुकसान नहीं हो रहा है, ठीक है ना, लेकिन इसको फायदा मिल रहा है। मीन्स एक ऑर्गेनिज्म को बेनिफिट हो रहा है लेकिन दूसरे को कोई भी नुकसान नहीं हो रहा है, तो ये क्या होता है, commensalism होता है। यानी कि सेम स्पीसीज में कैसे होता है ये आपको बता दिया। अब हम आगे समझते हैं role of the organism. The organism that benefit from the relationship is called commensal. यहां याद रखना है, जिसको फायदा होगा उसको बोलेंगे कॉमेंसल, ठीक है ना। और दूसरा ऑर्गेनिज्म जिसको ना ही फायदा हो रहा है ना ही नुकसान, उसको बोलेंगे host. Okay, so mechanism of commensalism समझते हैं। Commensalism can happen in various ways such as by providing shelter, transportation and food, ठीक है ना। यानी कि दो जीव थे, ठीक है ना, एक इस जीव ने इसको शेल्टर, ठीक है ना, रहने के लिए थोड़ा जगह दे दी, लेकिन इसको कोई नुकसान नहीं हो रहा है, तो यहाँ पर क्या हुआ, commensalism. यहाँ पर एक जो मछली थी बड़ी तेज जा रही थी, ठीक है ना, अब दूसरी छोटी मछली थी उसको भी जाना था, तो क्या करेगी, इस पे इसके साथ अटैच हो जाएगी, तो ये तो जा ही रही थी ना, तो अब क्या होगा, ये भी साथ में, तो इसको फायदा हो गया, इसको ना फायदा हुआ ना ही नुकसान हुआ। वैसे ही फूड के केस में हो सकता है कि यहाँ पर जो बड़ी मछली हो उसका कुछ फूड है, उसने कुछ खाया, ठीक है ना, लेकिन जो बच गया वहां पर छोटी मछली है उसको खा रही है, ठीक है, तो इसको तो कोई फायदा नुकसान नहीं हुआ, ये तो वैसे भी शिकार करती है और खाती ही, लेकिन इसको फायदा हो रहा है। तो ये मैकेनिज्म है कि ये जो रिलेशनशिप डेवलप हुई तो क्यों डेवलप हुई, ये तो शेल्टर पाने के लिए या फिर ट्रांसपोर्टेशन के लिए या फिर फूड के लिए, ठीक है ना, इन सब चीज़ों के लिए ये जो रिलेशनशिप होती है, ठीक है ना, ये डेवलप हुई। अब हम समझते हैं इसको एग्जाम्पल से। एक एग्जाम्पल है रिमोरा फिश और शार्क के बीच का, ठीक है ना। ये है बड़ी मछली शार्क है और ये है रिमोरा फिश जो इसके साथ साथ चलती है, ठीक है। So remora fish attach itself to the body of larger marine animal such as a shark, ठीक है ना, using a suction disc on his head. इसके मुंह में कुछ ऐसे एक वो ऐसे और क्या बोलते हैं, कुछ बॉडी पार्ट्स होते हैं, ठीक है ना, जो सक्शन का काम करते हैं, वो चिपक जाती है बड़ी मछली में। शार्क हो सकती है या फिर वेल हो सकती है। अब होता क्या है कि ये जो बड़ी मछलियाँ होती हैं ये काफ़ी तेज़ चलती हैं, ठीक है ना। जैसे मान लो बहाव अगर इस तरफ है तो अपोजिट साइड में ही बड़ी तेज़ चल सकती हैं क्योंकि ये पावरफुल होती हैं। अब होता क्या है कि ये जो रिमोरा फिश होती है ये मान लो शार्क की बॉडी में अटैच हो जाती है, तो फिर क्या होगा, जब भी ये शार्क शिकार करेगी, ठीक है ना, तो क्या सब खा जाएगी? नहीं खाई जाएगी। तो उसके जो भी पार्ट बच जाएगा वो किसको मिल जाएंगे, इस रिमोरा फिश को मिल जाएंगे। तो शार्क मछली को कोई नुकसान नहीं हुआ, लेकिन रिमोरा फिश को क्या हो रहा है, फायदा हो रहा है, ठीक है ना। So however the shark is not affected either positively और negatively by the presence of remora fish, यानी शार्क को कोई इसमें नुकसान नहीं होता है और ना ही फायदा होता है, लेकिन ये जो मछली होती है, ठीक है ना, कॉमेंसल जिसको हम बोल सकते हैं, इसको फायदा होता है। एक ये हो गया एग्जाम्पल। दूसरा एग्जाम्पल होता है एपीफाइट एंड ट्रीज का। एपीफाइट क्या होते हैं, ये देखो मेन पेड़ था ये किसी भी चीज का, यहाँ पर देखो एक और पौधा उगा हुआ है, तो ये जो पौधा है ये एपीफाइट है, ठीक है ना। Epiphytes are plant that grow on surface of the other plant such as tree. जो दूसरे प्लांट की सरफेस पर उगते हैं ऐसे पौधों को बोलते हैं एपीफाइट, ठीक है ना। अब क्या होगा यहाँ पर, एपीफाइट क्या हो जाएगा, ये कॉमेंसल, क्योंकि इसको फायदा हो रहा है, ठीक है ना, और ये क्या हो जाएगा, host. Epiphyte benefit from the structure and height of the tree which provides them the better access of sunlight. अब देखो ये जो पेड़ होता है, ठीक है ना, काफी बड़े बड़े होते हैं। अब होता क्या है, मान लो इसको सनलाइट चाहिए थी, चूंकि अब नीचे उगता तो इतनी अच्छी सनलाइट नहीं मिलती, तो जब ये क्या करते हैं, ये किसी पेड़ की ऊंचाई पर उगने लगते हैं, तो होता क्या है, आराम से इसको सनलाइट मिलती है और बदले में इसको कोई नुकसान नहीं होता है, ठीक है ना। However the tree is not affected by the presence of epiphyte, यानी कि इसको सनलाइट अच्छी मिल रही है और भी न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो भी मिल रहे हैं, लेकिन इसको कोई नुकसान नहीं होता है। तो ये एपीफाइट और ट्रीज के बीच में जो रिलेशनशिप होता है इसको ये बोलते हैं commensalism. एक और समझ लेते हैं बर्नकल्स एंड वेल्स का रिलेशनशिप। बर्नकल्स अटैच देमसेल्फ, ठीक है ना, बर्नकल्स ये जो छोटे छोटे दिख रहे हैं ना आपको, ये पूंछ में, ये हैं बर्नकल्स, ये भी जीव होते हैं, ऑर्गेनिज्म होते हैं। बर्नकल्स करते क्या है, खुद को वेल की स्किन में अटैच कर लेते हैं, where they feed on small organism in the water. चूंकि इसमें अटैच कर लिया तो फिर क्या हो रहा है, अब वेल ट्रेवल कर रही है, ठीक है ना। तो होता क्या है, जब लंबी दूर तक ट्रेवल करती है तो बहुत सारे खाने के जो छोटे छोटे जीव होते हैं वो मिलते ही मिलते हैं। चूंकि अब वेल के साथ में ये भी अब ट्रेवल कर रहे हैं तो इनको भी खाने को बड़ी आसानी से मिलता है, ठीक है ना।
So barnacles benefit from the movement of whale. वही बताया कि जब वेल चल रही होती है इसका बेनिफिट किसको मिलता है, बर्निकल्स को, क्योंकि जब वेल चल रही होती है तो जो वाटर, ठीक है ना, धाराएं बनती हैं पानी की, उससे क्या होता है कि खाने के लिए जो वो होता है ना, छोटे छोटे जीव होते हैं वो भी उनके पास आ जाते हैं और यही फिर खा लेते हैं, ठीक है ना। However whale is not affected either positively और निगेटिवली। वेल को कोई नुकसान नहीं है क्योंकि वेल इतनी बड़ी है और ये बर्निकल्स इतने छोटे हैं और खुद को सिर्फ अटैच कर रहे हैं कि जिससे वो ट्रांसपोर्ट ट्रैवल कर सकें और साथ में उनको खाना मिल सके, ठीक है ना। अब ऐसा नहीं है कि बहुत भारी है कि वेल का वजन बढ़ जाएगा, ऐसा नहीं है, ये बहुत ही छोटे जीव होते हैं। तो इससे हुआ क्या, बर्निकल्स को तो फायदा मिल रहा है लेकिन वेल को कोई नुकसान नहीं हो रहा है। तो ये एग्जाम्पल थे किससे, commensalism के, ठीक है ना। तीन एग्जाम्पल आपको दिए हैं और उम्मीद है कि आपको याद रहेंगे और शायद आपको सबको समझ में आ चुका होगा। अब एक चीज़ और समझ लो, इंपॉर्टेंस क्या होती है commensalism की। Commensalism plays an important role in maintaining the ecological balance. देखो इकोलॉजिकल जितने भी रिलेशनशिप होते हैं ना, जितने भी population interaction होते हैं, तो ये लाइन तो तुम हर जगह लिख सकते हो, ठीक है ना। इसे यहाँ लिखे तो predation plays an important role, क्योंकि अगर ये रिलेशनशिप डेवलप हुई है तो कुछ ना कुछ उसका रोल होगा, ओके। तो इसमें फायदा क्या होता है, it helps to distribute resource and energy throughout the food chain which benefit other organism in the ecosystem. अब होता क्या है, मान लो इस रिमोरा फिश को आसानी से खाना ना मिलता, इसने एक रिलेशनशिप डेवलप की किसके साथ में, शार्क मछली के साथ में, और उसके बॉडी के साथ अटैच होने लगी। तो अब क्या होगा, ये जिंदा बच पाएगी, ठीक है ना। यानी कि फूड चैन में जो खाना सिर्फ इसको मिल रहा था उसका बचा हुआ खाना अब इस मछली को भी मिलने लगा, यानी छोटी मछली को भी खाना मिलने लगा और बड़ी मछली को भी खाना मिलने लगा, ठीक है ना। तो क्या हुआ, पूरी फूड चैन में भी ये क्या हो रहा है, एनर्जी जो कितने ट्रेवल कर रही होती है पूरी की पूरी, वो आसान हो गई ट्रेवल करना। इसके अलावा क्या होता है, it also provides various benefits to the commensal organism. देखो इसको तो वैसे ये जो रिलेशनशिप है वो इसी की वजह से बनी है, जो छोटी मछली है, जो कॉमेंसल बोलते हैं जिसको, ठीक है ना। क्योंकि अगर ये रिलेशनशिप डेवलप ना होती तो ये मछली सर्वाइव ही ना कर पाती, इस दुनिया में होती ही नहीं, which may help it to survive and reproduce in its environment, ठीक है ना। यानी कि जो कॉमेंसल होती है मेन बेनिफिट उसको होता है, ठीक है। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंस किसके, commensalism के।